अच्छाथ, वीडिया की आषनदीशारी मैं अज्छा रिया ही और हैं रिया के लिकाश्ट, आप तो अनियो चुना ओट को पर से अधा नीए ईविडियो है और मोटीवेशनल स्टोरी में आज लाएए जिन तब मैu में मिल संदित ममेश्वाजी के वीडी शेए के विच्टेश्ट मोटीवेशनल जो इस पूर्थ जो आई मीलसों आगी किसी नए किसी छीशते तो रिलेटेटी है होगी मैं आज ये वीडियो पर देने वाली हूँ रियाक्शन से वितार टेमस करें पहले देख पहते हैं वीडियो लेट्स वाच ये कहानी है दो दोस्तों की जो कि एक चोटे से गाउं में रहते थे एक बार वो दोनों किसी काम से शेहर गए और वापस अपने गाउं लोट रहे थे उनके गाउं तक पहुचने के लिए उनको एक घने जंगल से हो करके गुजरना था और जब वो इस जंगल से गुजर रहे थी तो एक दोस्त को प्यास लगी और वो पानी ढूंडने के लिए रास्ता भठक गए थोड़ी ही देर बाद शाम हो गई और रात होने ही वाली थी तो उन दोनों की नजर एक गुफा पे पड़ी जो की पेड़ों से घिरी हुई थी चारों तरफ से तो उनोंने सोचा कि यही जगे ठीक है रात बिताने के लिए तो दोनोंने कुछ लकड़ी एकटी करी उस गुफा के अंदर गए और आग जला करके वहाँ पे बैठ गए रात का वक्त था गुफा के अंदर आग जल रही थी बाहर बिलकुल अंधेरा था और कुछ जानवरों की अवाजे आ रही थी तो उन दोनों मेंसे जो एक दोस था वो अंदर ही अंदर डरने लगा क्योंकि उसने भूत प्रेतों की बहुत काहानिया सुनी थी कि रात के वक्त जंगल में कुछ बयानक आत्माएं भटकती है और अगर उनको कोई ऐसा भटका हुआ आदमी मिल जाए तो उसको नहीं छोड़ती तो जब उसने भूत प्रेतों की बात अपने दोस से करी तो उसके दोस ने हसते वे उससे पूछा क्या कभी तुने किसी भूत को देखा है तो उसने का नहीं मैंने तो नहीं देखा लेकिन मेरे कुछ जान पचान के लोग हैं जिन्होंने देखा है तो उसके दोस ने उसको समझाने की बहुत कोशिश करी कि यार ऐसी सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करते हैं अब तु सो जा और मुझे भी सोने दे मुझे नीन आ रही है और इतना कह करके उसका दोस वहीं पर लेट गया और थोड़ी देर में सो गया लेकिन वो जो अंदर से डरा हुआ था वो लेट तो गया लेकिन उसको नीन नहीं आ रही थी उसको लग रहा था कि शायद यहां पर कहीं कोई है जो छुप करके कहीं से उसको देख रहा है उस आग की वज़े से कुछ परचाईयां बन रही थी वहां पर पत्त्रों पर तो उन परचाईयों को देख करके भी वो डर रहा था फिर कुछ घंटे तक ऐसे ही चलता रहा फिर उसके बाद में क्योंकि वो ठका हुआ था तो उसको नीद आगे लेकिन नीद आने के कुछ तेर बाद ही उसको एक सपना आया सपने में उसको एक बहुत ही भयानक परचाई उसकी तरफ भढ़ती हुई नजर आयी अब जैसे जैसे वो अंदर से डरता चला जा रहा था वो परचाई उसके और पास आती चली जा रहे थी और बड़ी होती चली जा रहे थी और उस परचाई में एक हाथ उसको नजर आया जिसके बड़े बड़े नाखुन थे और वो हाथ उसकी तरफ बढ़ता चला गया और उसकी गले तब कोहुच नहीं वाला था कि तब ही वो डर करके एक दब से उठा फिर उसने अपने दोस्की तरफ देखा जो कि सूर आता उसको पकड़ करके जूर से उठाया फिर उसने अपने दोस्को बताया मैं तुझ से नहीं डरता सामने आ तो उसके दोस्तने वैसे ही किया थोड़ी देर बाद दुबारा से उसको सबने में वही परचाई नजर आई और वह परचाई धीरी धीरे उसकी तरह भढ़ने लगी लेकिन इस बार वह उस परचाई से डरा नहीं बलकि अपनी पूरी हिम्म और उससे दूर होने लगी वह बोलता रहा है वह परचाई छोटी होती रही और धीरे धीरे वह परचाई दिखनी बंद हो गई बिलकुल ऐसा ही हमारी जिन्दगी में भी होता है हमारे अंदर जितने भी डर है उससे हम जितना डरते हैं हम उतना ही छोटे होते चले जाते है लेकिन अगर हम अपने अंदर के डरों से नहीं डरते हैं और उसका सामना करते हैं तो दुनिया का ऐसा कोई भी डर नहीं है जो कि हमें डरा आपाए एक कुए मस्ति लुग कई डर से लगते हैं लिगन आपाएव में थे चैज़े राके में अटर अठेवा button में तर थाली में तर लेकिन अटर लगता है हान्मे में खार्रम शोड़ की लिखते हो मैं जब ऑ़ मैं अब इसे स्टोरिस वगरा सुनती हो तो मेरे अंदर भी एक धुम आती है था था मैं उसे पावफुल से माइंड़ से बन जाता है कि मैं नहीं मुझे नहीं रहना है मैं जो भी है जो भी है लूँद लूँद गर फाइट कर लोंदी मिन ऐसा ही होता है मेरे साथ तो ओवराल ये में उस मोटिवेशनल वीओ और ये तो सुनने के बाद मुच्छी तो अच्छा लगा एक मोटिवेशनल मिला कि मैं अपने डर से लड़ सबूँ मन कुम आपची कर 있는데 पता रénom कि मैं अटने रिग्णा नोग्या मोटिवे तो अग्या फिल्या टीन में आपची कि ऍिर्ड़ मौटिड भडा राख सक्टिको हुआ राख सर्फोच में ने अंटिफीडने कि आ पहलन गले आंकि आले न दया B लांन एक्टित एंटर Oh, baby, I don't need you, love me, hey, hey Cause I love you